Hello Children, Welcome to Assay Education आज अब कर रहे हैं पोयम The Lake Isles of Insfrey Beehive Book से, Rate 9, CBSE इस पोयम पर लिखा है W.B. Eats ने ये जो पोयम है ये 1893 में लिखी गई थी Insfrey जो एक छोटा सा आइलेंड है Lake Lock Gill पे, जो की Counties Leagueों में है ये Ireland का जो कोस्ट है, महाँ एक छोटी सी जगे है W.B. East का जाधा तर जो बच्चपन था या बच्चपन में जो छुटियां वगर थी वो Counties Leagueों में ही बीत ली और इस वचे से उनको ये जो प्लेस थी ये बहुत जादा पसंद थी कहते हैं कि ये जो पोयम है अब जो Adult Eats थे यानि जब Eats बड़े हो गए तब वो चाहना चाहते थे उसी अपनी बच्चपन की जगे पे जहां उनको बहुत जादा शांती मिलती थी और तब उन्होंने जो है इस पोयम को लिखा है तो जो सेटिंग है पोयम की वो जो Lake Isle of Innisfree है उसके Shorts पे है ये एक छोटा सा Island है Island के अंदर इसमें पहले ये दोनों Stanzas है उसमें सेटिंग के बारे में ही बताया गया है पर जो Third Stanza है उसमें जो सेटिंग है चेंज होकर City आप में आ जाती है जहां पर Roadways और Pavements वगरा होते हैं अब Speaker जो है पोयम के वो कहते हैं कि वो उठेंगे और वो इंस्परी जाएंगे जो कि एक छोटा सा Island है Island के अंदर वहां पर जाकर वो अपने लिए एक Cabin बनाएंगे जो कि Clay और Wattles से बना होगा Wattles और Clay जो है वो दर Material होता है जिससे हम दीवार यो फैंस वगरा बनाते हैं वहां पर वो जो है 9 rows लगाएंगे Beans की फिर उनके पास एक Honey Bee का Hive भी होगा वो अकेले की उस जगह पर जानना चाहते हैं जहां पर उनके आजपास सिर्फ Beans की Buzzing हो और कुछ नहीं यानि की वो सिर्फ और सिर्फ नेचर के बीच में ही रहना चाहते हैं वहां पर उनको शांती मिलेगी वो ऐसी शांती होगी जो सुभार आनी शुरू होगी धीरे धीरे फिर दुपहर तक रहेगी और पूरी रात तक उनको वो शांती महसूस होगी स्पीकर फिर इस बात को रिपीट करते हैं कि वो उठेंगे और उस जगे जाएंगे जहां उनका बहुत जाना जानी की इच्छा है क्योंकि उनको जो है हमेशा ये जो पानी है उसके जो बहने की आवाज है ये जो टकराने की आवाज होती है शोर से वो लहरों की सुनाई देती रहती है पर यह सब वो कहां से सुन रहे हैं, इस वक्त जहां वो खड़े हैं, यानी कि उनके मन में एक बहुत दबी हुई इच्छा है, वो जो हैं, उस जगे जाना चाहते हैं, जहां उनको शांती मिले, लेकिन एक प्रेजन वो कहां अपर हैं, वो एक भीड़ भाड़ वाले शहर में हैं और एक पेव्मेंट के उपर खड़े हुए हैं और जो कुछ भी उनके मन में आ रहा है जो कुछ भी वो सुन रहे हैं वो सब उनके दिल से निकल रहा है जो पोईम है उसमें मिल्ली जो बताया गया है वो यह है कि स्पीकर यह इच्छा है कि वो इंस्प्री जाना चाहते हैं, उन्होंने अपने सारे प्लान्स बना चुके हैं, इंस्प्री जाने के लिए, अब बस उनको सिर्फ एग्जिक्यूट करना बाकी है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है, कि वो इंस्प्री में हैं, या वो वही बता, खड़े उके लिख रहे हैं, अभी वो जो हैं, शेहर में हैं, शेहर में रहे के, वो कोशिश का रहे हैं, कि वो उस जगे पे जा पाएं, यहां उनको जाने का मन है, एक शांती की जगे पे, लेकिन जो जो उनके मन में आ रहा है, बस उसी को वो सोचते हुए, जो है, पोयम को लिख रहे हैं, पहली लाइन से लेके, सेकिंड स्टेंजा तक, जो भी उन्होंने रीजन दिया है, यहां से जानी का, वो सिर्फ और सिर्फ है, कि वो शांती की तलाश में है, वो चाहते हैं, कि वो वहां जाकर अकेले रहें, और उन्हें कोई भी वहां पर डिस्टर्ब ना करें, उनका मतलब यह है, कि उनके उपर वो जो शांती आए, वो बहुत धीमे धीमे आए, तब यह उन्होंने उस word, dropping slow का इस्तमाल किया है, कि जो शांती है, उसका भी आने का अपना एक तरीका होता है, जैसे, सुबह सुबह की जो बिल्कुल सुबह होती है, वो जो कोहरे की, कोहरा जहरा होता है, तब कैसी शांती होती है, या उनको शांती जो है, उसके गाने में भी उनको शांती महसूस होती है, उसमें उनको शांती फील होती है midnight sky जो है इंस्ट्री की उसमें खुब सारी जैसे कहें दिन रात में चांद तारी निकले हुए हैं उससे उनको शांती मिलती है moon का color जो है वो बिल्कुल purple दिखाई देता है evening जो है वो उसमें छुटी छुटी जो birds होती है lineage उनके जो punk हैं उनके फटफडाने से उनको जो है शांती मिलती है ये सारी चीजे जो हैं एक ऐसी जगे covenant कर रही है nature के जहां पर आपको सिर्फ और सिर्फ nature ही होगा आपके पास आसपास कहीं कोई आपके भीड़वार नहीं होगी कई हसल बसल नहीं होगा सिर्फ और सिर्फ आप nature के बीच में होंगे और ये बारी क्योंकि जब आप nature के बीच में होंगे बहुत सारी चीजें आपके आसपास सबनैचरल होंगी तो आप ऐसे ही इस environment में बहुत जादा शांती महसूस करेंगे बार बार पोएम में अपने इसी resolution को जो है जो डाल रहे हैं कि नहीं मेरे को जाना ही जाना है क्योंकि जिस जगे वो खड़े हैं रोडवे पे या pavement पे वहां से वो अपने दिल से उस पानी के आवास को सुन पा रहे हैं जो शोर से टक्रा रहा है अब मतलब आप समझ सकते हों कि इस time place जो speaker है वो वाकरी में एक शहर के अंदर है एक ऐसा शहर जहां उनको बहुत जादा बीर बहार बहुत जादा congested जगे हैं और वो वहां से अकेले भागना चाहते हैं शानती की तलाश में और इसलिए वो जो है इंस्प्री जाना चाहते हैं तो में जो poem का है आइडिया वो यही है कि शानती और ग्रीन्डी की तलाश में poet इंस्प्री जाना चाहते हैं क्योंकि वहां सब कुछ जो है वो natural है उनको बहुत जादा इच्छा है कि वो जो है तो इसमों बिलकुल अकेले, शान्थ, एक ऐसी जेके पर रहें, जहां आपसपस ना तो भीर बढ़का हो, और ना ही जो शहर है उसका शोर शराबा हो, तो यह थी हमारी पोयम, लेक आल्स अफ इंस्ट्री, आपको अच्छी लगी, समझ में आई, सब्सक्राइब करो माँ चैनल, हसा एजूकेशन, बाई